जय गुरुदेव। Narayan ratan jyotish Kendra में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की जो चर्चा का विषय है वह है स्त्रोत। मंत्र और स्त्रोत में कुछ अंतर होता है। मंत्र में कुछ वर्ण होते हैं जिनसे वह मंत्र बनता है, जैसे कि ओम नमः शिवाय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ये सब मंत्र होते हैं जो कि कुछ वर्णों से बने होते हैं। लेकिन जो स्त्रोत होता है वह कई शब्दों से लयबद्ध तरीके से होता है। हमको मंत्र और स्त्रोत में भेद समझ लेना चाहिए। स्त्रोत केवल मात्र किसी देवता की स्तुति या प्रार्थना होती है जो किसी भी प्रकार के शब्दों से संभव है। अर्थात यदि स्त्रोत में निहित शब्दों को बदल भी देंगे तो कोई अंतर नहीं पड़ता है, लेकिन मंत्र में जो वर्ण हैं उनको नहीं बदलना चाहिए, उनके अनुस्वार को भी नहीं बदलना चाहिए। उसमें समान, धर्मा या समान अर्थबोधक शब्द को बदलकर रख देना भी सही नहीं है। प्रार्थना, स्तुति या स्त्रोत में एक ही भाव भिन्न भिन्न शब्दों में प्रस्तुत किया जा सकता है, पर मंत्र में ऐसा संभव नहीं है। यह दोनों में मूलभूत अंतर है। यहाँ एक प्रश्न और जो बढ़ता है कि यदि स्त्रोत के शब्दों को नहीं बदलें तो क्या वह मंत्र का स्थान ग्रहण कर सकता है? मानव स्थूलता दो मनों में विभक्त है, एक उसका आंतरिक मन है और दूसरा बाहरी मन है। कई बार किसी गलत कार्य को करते समय इन दोनों मनों में परस्पर संघर्ष हो जाता है। आंतरिक मन ऐसे कार्य को गलत कहता है और बाहरी मन ऐसे कार्य को करने की स्वीकृति दे देता है। मानव का आभ्यंतरिक मन ईश्वर की प्रतिकृति है और विशिष्ट साधु संतों का यह आभ्यंतरिक मन अत्यधिक प्रबल होता है। इसलिए शिष्य और साधक को चाहिए कि वह आंतरिक चेतना को बढ़ाए, अंतर्चेतना को बढ़ाए, ध्यान के माध्यम से, त्राटक के माध्यम से उसको निरंतर बढ़ाता रहे। स्त्रोत का पाठ नियमित करने से स्त्रोत भी मंत्र की तरह धारण हो जाता है और वह अपना असर दिखाता है। हनुमान चालीसा या कनकधारा स्त्रोत इस प्रकार के स्त्रोत हैं। जिस किसी की भी साधना करते हैं पूरे मनोवेग से करें, अपनी अंतःचेतना से करें, चाहे वह मंत्र हो, चाहे स्त्रोत हो, चाहे प्रार्थना हो, उसे आंख बंद करके लयबद्ध तरीके से कीजिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। धन्यवाद। अधिक जानकारी के लिए हमारे WhatsApp number eight one zero nine zero one three eight six zero पर संपर्क कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्न उत्तर लिख सकते हैं। धन्यवाद। जय गुरुदेव।